हेलो फ्रेंड्स, मैं Hardeep Singh from the Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइज आज का जो हमारा टॉपिक है उसकी वीडियो ऑलरेडी हम एक बना चुके हैं। आज ये दूसरी वीडियो है जो है paintings of Mughal school of art. तो गाइज ये अब सेकेंड लेक्चर में अभी हम जो बात करेंगे वो आपकी बहुत ही इंटरेस्टिंग पेंटिंग्स के बारे में होने वाली है। जैसे कि सबसे पहले देखते हैं आज कौन-कौन सी पेंटिंग जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन, साथ ही में falcon on the bird rest, तीसरा है Kabir and Raidas, marriage procession of Dara Shikoh, and the last one is the birth of Selim. तो ये सारी की सारी जो पेंटिंग्स हैं वो आपके सिलेबस में Mughal school of art में आती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले हमारे पास एक पेंटिंग है Krishna lifting the mount Govardhan. जो कृष्ण जी हैं वो एक पूरे का पूरा माउंट गोवर्धन जो है वो पूरे का पूरा उन्होंने उठाया हुआ है। इसमें आर्टिस्ट जो है वो है मिस्कीन। स्कूल, इसका सब स्कूल की बात करें तो अकबर स्कूल, मतलब कि अकबर के टाइम पीरियड में बनाया गया। टाइम पीरियड जो है 1585 से लेके 90 एडी तक का है। अगर मीडियम की बात करें तो टेम्परा, बेटा मैंने पहले भी बात की है, मीडियम हर बार आपका टेम्परा ही होगा जब तक मिनिएचर पेंटिंग चलती जाएगी। अभी बात करते हैं कोटसी की, तो कोटसी है national museum of art, that is New Delhi. अभी देखते हैं सब्जेक्ट मैटर के बारे में, जो कि बेस्ड ऑन लॉर्ड कृष्णा। यहाँ पे जो लॉर्ड कृष्ण जी हैं, भगवान कृष्ण जी हैं, उनको यहाँ पे दिखाया गया है। ये क्या है, एक भगवत पुराण से पूरे का पूरा थीम लिया गया है, वहीं से इसको बनाया गया है। डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं तो पेंटिंग जो है वो एक्चुअल में वर्टिकल है, आप देख सकते हो वर्टिकल जो होती है वो इस तरीके से लंबी होती है। और कृष्ण जी जो हैं उन्होंने अपनी लिटिल फिंगर पे पूरे का पूरा माउंट गोवर्धन जो है वो उठाया हुआ है। तो किस चीज के लिए? क्योंकि इंद्र जी बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुके हैं, बहुत सारा बारिश कर रहे हैं, इसीलिए लोग जो हैं वो उसके अंडर आ चुके हैं, पर्वत के नीचे खड़े हैं। अभी अगर बात करें कंपोजिशन की, ये एक मल्टी कलर्ड माउंटेन्स यहाँ पे हमें दिखाई दे रही हैं। जैसे कि कोई ये देखिए हम देख सकते हैं डीर हैं, अलग-अलग हिरन हमें दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना, बहुत सारे डीर हैं और साथ में हमें पेड़ वगैरह भी दिखाई दे रहे हैं। मतलब ये चीज क्या है कि पर्वत के ऊपर सारा कुछ होता ही है, ऑब्वियस सी बात। लॉर्ड कृष्ण जी जो हैं वो हम देखें तो ये फिगर देखो, ये छोटी बनी हुई है, ये भी छोटी बनी हुई है, लेकिन कृष्ण जी की फिगर जो है वो बहुत बड़ी है, मतलब कि उनका जो विराट रूप है वो दिखाया गया है। मोस्टली फिगर्स जो हैं वो एक चश्म आई या एक और हाफ, और डेढ़ चश्म और एक चश्म, दो तरह की आईज बनाई गई हैं। अभी अगर देखें तो पर्शियन इन्फ्लुएंस हमें दिखाई दे रहा है। माउंटेन्स के अंदर सभी के सभी ब्रिजवासी, ये सभी कौन है? ब्रिजवासी, मतलब ब्रिज एरिया में रहने वाले लोग। ये सभी जो हैं अपने पशुओं के साथ, अपनी गाय भैंस के साथ वहां पे उसके नीचे, पर्वत के नीचे आ चुके हैं।
अगर कलर स्कीम की बात करें, ब्लू कलर का स्काई हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कृष्ण जी ने deep yellow colour that is Pitambar colour का लार्ज गार्लैंड पहना हुआ है। व्हाइट फ्लावर्स का एक जो पूरे का पूरा माला उन्होंने पहनी हुई है। राइट साइड पे कृष्ण जी के एक बड़ा सा पेड़ जो है वो भी दिखाया गया है, आप देख सकते हो यहाँ पे भी, ठीक है ना। मतलब ये क्या है, साइज मैटर करने के लिए दिखाया गया है। अभी हम बात करते हैं second painting that is falcon on the falcon on the bird rest, जो कि उस्ताद मंसूर जी ने बनाई है। पीरियड इसका 1618 से लेकर 1620 है। Medium is tempera, courtesy Maharaja Sawai Man Singh museum. ये आ, माम नहीं है, मान है बेटा, इसको ध्यान रखना। Maan Singh museum, city palace, Jaipur, ठीक है ना। आपको ये बिल्कुल ही ख्याल रखना है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेंटिंग है जिसका सब्जेक्ट मैटर जो है वो जहांगीर के टाइम पे बनी, क्योंकि जहांगीर हमने पहले भी बात की है पिछली वीडियो में, तो उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हो। बर्ड्स जो एनिमल्स हैं उनके बारे में उसका बहुत ज्यादा प्यार था, और मंसूर जी तो थे, मैंने पहले भी बात की थी, उस्ताद मंसूर एक ऐसे आर्टिस्ट थे अगर वो बर्ड्स को बिठा लेते थे तो कॉन्टिन्यूस वो बैठा रहता था, है ना, एक ये कहावत है उनके लिए। तो जहांगीर नामा में भी इसको प्रिजर्व किया गया है। बस यही एक है जो कि आपका महाराजा सवाई मान सिंह म्यूजियम में अभी जो है वहां पे पड़ा है। साथ ही में देखेंगे यहाँ पे falcon on the bird rest में कंपोजिशन जो है, फाल्कन को एक कुशन पे, कुशन क्या है, ये गद्दी है जिसपे बैठे हुए दिखाई दिया गया है। इवन के इसकी जो आई है वो बहुत ही क्रूअल, क्रूएलिटी वहां से दिखाई दे रही है कि ये जानवर, ये पक्षी जो है कितना क्रूअल हो सकता है। अगर रिटर्न वर्ड की बात करें तो ऊपर के तरफ ये वर्ड लिखे हुए हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है, थ्री वर्ड्स अलग अलग जगह पे लिखा हुआ है। यहाँ पे पातशाह मीन्स जहांगीर पातशाह को माना गया है क्योंकि वो एम्परर है तो ऑब्वियस सी बात है। साथ में यहाँ पे एक बहरी लिखा गया है और this is also known as falcon, इसका मीनिंग जो है। एक साथ में यहाँ पे उत्तम लिखा गया है, उत्तम मीन्स एक्सीलेंट है ना, बॉटम में लिखा गया है, ठीक है। अगर हम कलर स्कीम की बात करें, व्हाइट अगेंस्ट येलो बैकग्राउंड, ये पूरी की पूरी जो बैकग्राउंड है वो हमें येलो कलर की दिखाई दे रही है, लेकिन जो मेन फिगर है that is of white colour और ब्राउन कलर की छोटी छोटी जो डिटेल्स हैं वो दिखाई गई हैं यहाँ पे। अभी इसकी जो पीक है, जो चोंच है इसकी बहुत ज्यादा तीखी हमें दिखाई दे रही है और साथ में vigilant eye light brown colour की बनाई गई है एंड साथ ही में यहाँ पे येलो ऑकर कलर जो है वो भी यूज किया गया है। और जो हमारी नेक्स्ट पेंटिंग है वो है kabir and raidas. बेटा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेंटिंग है क्योंकि उस्ताद फर्रुखुल्ला खान जी ने इसको बनाया है, 1640 में बनाया गया और शाहजहां के टाइम पीरियड में बनाया गया। अभी तक हमने जो है वो अकबर के टाइम की देखी, हमने जहांगीर के टाइम की देखी, अभी हम शाहजहां के टाइम की देखेंगे। जैसे कि टेम्परा वाटर कलर में medium again, Courtesy National Museum of Art New Delhi. अगर हम यहाँ पे देखें सब्जेक्ट मैटर, ये पेंटिंग में दो प्रोमिनेंट हिंदू सेंट्स जो हैं kabir एंड raidas, उन दोनों को दिखाया गया है, ठीक है ना। तो Dara Shikoh was a kind ruler और वो सभी रिलीजन के लिए इक्वल ही थे, तो इसलिए जो है ये कंपोजिशन जो है वो हॉरिजॉन्टल पेंटिंग है। एक हॉरिजॉन्टल आपको मैंने पहले भी बताया था, अगर इस तरीके से कोई पेंटिंग बनी हुई है वो हॉरिजॉन्टल है, अगर इस तरीके से बनी हुई है तो वो वर्टिकल है। और kabir जी जो है वो यहाँ पे वीविंग कर रहे हैं, कोई कपड़ा बना रहे हैं, गारमेंट बना रहे हैं, तो बोथ फिगर्स जो है वो एक तरह से मेडिएटिंग करती हुई दिखाई दे रही है, मतलब कहीं ना कहीं वो परमात्मा की भक्ति में लगे हुए हैं, ठीक है ना। और पूरे का पूरा जो पीसफुल इंडियन लाइफ है उसको दिखाया गया है। कलर स्कीम की बात करते हैं, brown and light blue colour जो है वो यूज किया गया है। बॉर्डर जो है पेंटिंग का जो बॉर्डर है वो लाइट ब्राउन कलर का है और शेड्स जो है वो सेम कलर के यहाँ पे यूज किए गए हैं। अगर हम बात करें मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा शिकोह, जो कि हमारी सेकंड लास्ट पेंटिंग है, जो कि Mughal school of art की पेंटिंग है, इसमें आर्टिस्ट जो है वो है हाजी मदानी। अगर पीरियड की बात करें तो 1750 AD, medium is tempera, courtesy National Museum New Delhi. Subject matter की बात करते हैं, पेंटिंग जो है वो मैरिज प्रोसेशन ऑफ दारा शिकोह के बारे में है और इसमें 32 लाख रुपए खर्च किए गए उसकी मैरिज पे। अभी देख लो उस वक्त का 32 लाख कितना होगा। दारा शिकोह जो है वो नदीरा बेगम से शादी करते हैं इन 1633 में, 1633 में वो उनके साथ शादी करते हैं। कंपोजिशन में दिखाया गया है कि वर्टिकल फॉर्म की वो है, वर्टिकल, फिर से वही बात, दारा शिकोह एंड उसके फादर जो है वो हॉर्सेस पे बैठे हुए यहाँ पे दिखाए गए हैं, ठीक है ना। ये दोनों के दोनों, ये पता ही लग रहा है ये दारा शिकोह है, ये उसके फादर है, ठीक है ना। तो थ्री अटेंडेंट्स जो है वो साथ में यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। हम यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है ना। ये जो तीन मेन अटेंडेंट्स हैं उनको दिखाया गया है यहाँ पे। तो वन बियरिंग इज कैंडल, जिसके एक हाथ में कैंडल पकड़ी हुई है और सेकंड में होल्डिंग हॉर्स की जो लगाम है वो पकड़ी हुई है, और थर्ड जो है वो कोई ना कोई चोरी जो है, मतलब जैसे कि चौर कर रहा है, ये देखिए आप देख सकते हो इसने कैंडल पकड़ा हुआ है, ठीक है ना। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसने भी चोरी पकड़ी हुई है। तो ये सारी चीजें हमें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। अगर हम बात करें रॉयल पीपल की, ऑब्वियसली बात है अमीर लोगों की शादी है, हॉर्सेस दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे लोग पैरों पे चल रहे हैं और एक चश्माई जो है वो तकरीबन सभी पेंटिंग्स की बनाई गई हैं। हमने देखा यहाँ पे फायरवर्क्स जो है बैकग्राउंड में हम वो भी देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखो, क्योंकि खुशी का माहौल है तो ऑब्वियसली बात है पटाखे तो चलेंगे ही चलेंगे, है ना। तो बॉर्डर्स जो है वो पूरा डेकोरेट किया हुआ आप देख सकते हो यहाँ पे पूरी की पूरी जो बॉर्डर की लाइन है वो क्या है, फुल डेकोरेटेड है, जिसमें फ्लावर्स बनाए गए हैं। कलर स्कीम की बात करें, white, red, green, maroon, turquoise blue, टच ऑफ ग्रेइश कलर जो है वो यूज किया गया है अलग अलग जगह पे। गोल्डन कलर को बहुत जो इंपॉर्टेंस दी गई है वो अलग अलग जगह पे यूज किया गया है। हम देखें तो हाफ ऑफ द 32 लाख, ये एक वो है कि कहानी है कि अभी हाँ 32 लाख का जो आधा था वो उसकी जो सिस्टर है, उसकी बड़ी सिस्टर है, दैट इज जहानारा बेगम, है ना, उन्होंने जो है वो स्पेंड किया उसकी शादी पे। आर्टिस्ट जो है उसको फंक्शन के बारे में बहुत अच्छे से पता है, शायद उसने अटेंड किया हो, इसीलिए इतने अच्छी से जो है वो मैं इसके बारे में डिस्क्लेम कर रहा है, ठीक है ना, इसको पेंटिंग को उसने बनाया है। अगर हम बात करें बर्थ ऑफ सलीम, जो कि आपकी लास्ट पेंटिंग है Mughal school of art की, उसके बारे में देखते हैं, जो कि पिछले दो साल से ही ऐड हुई है। तो आर्टिस्ट जो इसके हैं वो है मिस्कीन स्कूल है, अकबर स्कूल, पीरियड जो है 1590 से 95, medium opaque water colour and gold on paper, courtesies Victoria and Albert Museum that is London. तो ये आपकी थोड़ी सी अलग पेंटिंग आ गई जिसमें कोर्टसी चेंज हो गई है। सब्जेक्ट मैटर है, इलस्ट्रेशन है, ठीक है ना, तो ऑब्वियस सी बात है अकबरनामा से ली गई है, अबुल फजल ने जो लिखी थी। डिस्क्रिप्शन, जो इसकी डेथ हो जाती है किसकी, one of the son Akbar visited the place of Sufi Sheikh Salim Chishti, prayed for a son. तो 1569 में वो उसकी जो वाइफ है वो प्रेग्नेंट हो जाती है। तो पेंटिंग जो उसके बर्थ, जब प्रिंस सलीम का बर्थ होता है तो उसके जॉयफुल मूड को दिखाया गया है, ठीक है ना, क्योंकि बहुत खुशी चल रही है। ये देखो यहाँ पे ढोल बज रहे हैं, यहाँ पे शहनाई बज रही है, हम यहाँ पे देख सकते हैं ना, यहाँ पे लोग कुछ चीजें मांग रहे हैं, है ना, यहाँ पे बर्थ हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से पेंटिंग को डिस्क्राइब किया गया है। इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, थ्री पोर्शन में, जैसे कि एक पोर्शन ये है, एक पोर्शन ये है और एक पोर्शन ये वाला है। तो ये तीन पोर्शन जो हमें दिखाई गए हैं। तो सबसे पहले तो एरियल व्यू दिखाया गया है जिसमें जनाना है, ये जनाना पार्ट है जिसमें जो है बर्थ चैम्बर है, जहाँ पे अकबर की वाइफ जो है वो अपनी मिड वाइफ के साथ है वहां पे, ठीक है ना। रूफ टॉप पे हमें एक पीकॉक भी दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो वो पीकॉक क्या कर रहा है अभी, ऑब्वियस सी बात है बेटा, तो मोर जो है वो नाचते हैं तो ये सिंबल मान सकते हैं, है ना, पर्शियन स्टाइल का लैंडस्केप दिखाई दे रहा है। और साथ ही में यहाँ पे देखेंगे सेंट्रल व्हाइट वॉल जो है, ये वाली वॉल जो है, यहाँ पे ढोल नगाड़े बज रहे हैं, एक फीमेल जो है वो कोई मिठाई की यहाँ पे ट्रे जो है वो दे रही है, मेरे को खाने को नहीं दी, मेरे को बहुत वैसे दुख हो रहा है। तो मेल अटेंडेंट जो है वो ब्रेकिंग न्यूज यहाँ पे बता रहा है, कोई गुड न्यूज बता रहा है कि भाई बधाई हो आप सभी के, क्योंकि महाराज आ चुके हैं, है ना। हैप्पीनेस जो है वो लोगों के फेस पे दिखाई दे रही है, म्यूजिशियन के फेस पे दिखाई दे रही है, ठीक है ना, अभी चाहे पैसे दे के बुलाया हो। और आउटसाइड जो है वो ब्राउन वॉल की दिखाई गई है, जहां पे बहुत सारे आर्म्स, मतलब के क्या है कि कुछ दान देने की प्रथा है, जैसे कि अगर भाई घर में बैठा हुआ है तो दे दो दान, बहुत सारे हार हैं, बहुत सारा गोल्ड है, दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पुअर के बीच में, गरीब लोगों के बीच में बांट दो, मेरे को फिर नहीं मिला, मैं फिर वही चक्कर में रह गया। और एटमॉस्फेयर ऑफ जॉय और हैप्पीनेस जो है वो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कलर स्कीम की बात करते हैं, स्ट्रॉन्ग कलर कंट्रास्ट जो है हमें वहां पे दिखाई दे रहा है, ड्रेपरीज दिखाई दे रही हैं, है ना, skin tones, architecture, interiors, light and shade का बहुत ध्यान रखा गया है। अगर आप देखो ये व्हाइट कलर की जो बिल्डिंग है उसके सामने जो डिस्क्रिप्शन दिखाई गई है, जो फिगर्स दिखाई गई हैं, बहुत अच्छे से बनाई गई हैं ताकि वो पूरी की पूरी लाइट जो है वो शो होती रहे। इस तरीके का इन्फ्लुएंस जो है इवन के हम देखें तो यूरोपियन इन्फ्लुएंस हमें बहुत दिखाई देता है। तो गाइज आज की जो हमारी वीडियो है वो यहीं पे खत्म होती है, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो गाइज प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक नहीं किया, अगर आप नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि हर वीडियो आपके पास टाइम से पहुंचते रहे। Thank you very much guys, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye everyone.